अस्सलामु वालेकुम Pyare dosto. दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा ही सनसनीखेज है। आज का वीडियो दोस्तों अल्लाह के एक ऐसे करिश्मे के बारे में है जिसको जानकर और सुनकर यकीनन आपका ईमान ताजा हो जाएगा। आसमान में हुआ अल्लाह का करिश्मा, ऐसा करिश्मा आसमान में हुआ दोस्तों कि गैर मुस्लिम भी ईमान ले आया। गैर मुस्लिमों ने भी कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया, इस्लाम को एक्सेप्ट कर लिया। ऐसा करिश्मा जो दिखा दोस्तों आसमान के ऊपर, आसमान के ऊपर अल्लाह का करिश्मा, जहाज के अंदर अल्लाह का करिश्मा। दोस्तों एक सनसनीखेज वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं, तो आपसे गुजारिश करेंगे कि इस करिश्मे को जानने के लिए और कैसे हुआ हजारों फीट की ऊंचाई पर अल्लाह का करिश्मा, आसमान में कैसे हुआ अल्लाह का करिश्मा और कैसे पायलट ने कबूल किया इस्लाम। दोस्तों एक शानदार और सुंदर वीडियो लेकर आपके सामने आए हैं, तो पूरा वाकया आपके सामने रखेंगे दोस्तों। ये सच्चा वीडियो, सच्ची घटना आपके सामने रखें। उससे पहले आपसे गुजारिश करना चाहेंगे कि अगर आप पहली बार हमारे YouTube channel पर विजिट कर रहे हैं तो जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल के बटन को ऑन कर दें और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को भी दबा लें ताकि हमारा आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Pyare dosto, अल्लाह तबारक व ताला ने अपने नेक बंदों में बहुत खासियत रखी है और जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं वह हर हाल में रब तबारक व ताला की रस्सी को थामे रहते हैं। अपने मालिक से वो कभी भी गाफिल नहीं होते हैं, चाहे वक्त कैसा भी हो, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला पर भरोसा उनका बना रहता है। Pyare dosto, आज का वीडियो जो है वह एरोप्लेन का है। आज का वीडियो जहाज का है, जिस जहाज के अंदर अल्लाह का एक ऐसा करिश्मा हुआ दोस्तों, जिस करिश्मे को देखने के बाद जहां सबकी आंखें फटी की फटी रह गईं, वहीं खुद दोस्तों जमीन पर आकर पायलट ने भी एक्सेप्ट कर लिया इस्लाम। Pyare dosto, आज का वाकया अभी कुछ साल पहले का वाकया है कि कैसे जहाज के अंदर एक ऐसी घटना होती है जो सबको हक्का बक्का कर देती है। जहाज के अंदर एक ऐसी घटना होती है जो सबको झकझोर कर रख देती है। होता यह है दोस्तों कि अभी लोग अपने साजो सामान के साथ जहाज में बैठे थे और अपने सफर की पूरी मुकम्मल तैयारी कर चुके थे। किसी को कहीं जाना था तो किसी को कहीं जाना था, किसी को दुबई जाना था, किसी को कतर जाना था, किसी को इंग्लैंड तो किसी को बहरीन। लोग अपने अपने इरादे के साथ जहाज में बैठे थे कि हम अपनी अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचेंगे, यानी हमारा जहां इरादा है हम वहां तक पहुंचेंगे, और इसी के साथ कि कम वक्त में हम पहुंच जाएं अपनी मंजिल पर। इसीलिए सभी ने अपने सामान को लिया और सभी ने जो रास्ता चुना वह था हवाई जहाज का सफर। चूंकि दोस्तों देखते ही देखते हवाई जहाज का सफर आपको एक मुल्क से दूसरे मुल्क और कहां से कहां पहुंचा देता है। इसी तरीके से दोस्तों एक जहाज उड़ा और जहाज अभी आसमान में ही था कि अचानक से उस जहाज के पायलटों को लगा कि उनके जहाज के अंदर कुछ तकनीकी खराबी आ गई है। अब जब तकनीकी खराबी आई तो पहले तो पायलट जो थे वह अपनी तरफ से पूरी कोशिश करने लगे कि किसी भी तरीके से हम इस खराबी को हैंडल कर लें और इस बात की भनक लोगों को ना लगे, यानी जो मुसाफिर उस जहाज में सफर कर रहे थे उनको इस बात का पता वहां चले कि इस जहाज में कोई तकनीकी खराबी आ गई है। उन्होंने ने सोचा कि हम लोग ही इस चीज को मेंटेन कर लें और हो सके तो इसकी सेफली लैंडिंग करा दें।
दोस्तों, पूरी कोशिश करने के बाद जो पायलट वहां पर मौजूद थे उनके अंदर यह ताकत, यह सलाहियत नहीं बची थी कि अब वह किसी तरीके से इस जहाज को हैंडल कर लें। यानी उस जहाज की तकनीकी खराबी उन पायलट की समझ से बाहर हो गई। फिर आखिर में उन पायलटों ने यह सोचा कि अब तो यह जहाज क्रैश कर हो जाएगा, लेकिन इसकी जानकारी हम पैसेंजर लोगों को भी दे देते हैं ताकि जो लोग अपने ईश्वर को जिस तरीके से याद करते हैं वह याद कर लें। बहरहाल दोस्तों, पायलट आकर यह जानकारी पैसेंजर्स को देता है कि इस जहाज में टेक्निकल खराबी आ गई है और हम लोगों ने तमाम कोशिश की, लेकिन हमारी तमाम कोशिशों के बावजूद भी यह जहाज हमसे संभल नहीं रहा है और अब कभी भी किसी भी वक्त यह जहाज क्रैश कर जाएगा। इतना सुनना था दोस्तों कि वहां पर जो पैसेंजर्स मौजूद थे सब हैरान रह जाते हैं, तमाम पैसेंजर्स में हड़कंप मच जाता है। लेकिन इसी जहाज के अंदर एक ऐसा शख्स भी मौजूद था जो कि मुसलमान था। जब उसने इस चीज को सुना दोस्तों तो उसके चेहरे में शिकन नहीं आया, यानी उसके चेहरे पर किसी तरीके की घबराहट और खौफ पैदा नहीं हुआ, बल्कि वह खाली जगह देखा है, अपने बेग से मुसल्ला निकालता है और मुसल्ला बिछाकर वह नमाज अदा करने लगता है। वह दुआ के लिए दोनों हाथ उठा देता है और बड़ा ही मुतमिन होकर बिल्कुल इत्मीनान के साथ वह नमाज पढ़ता है, रब की बारगाह में दुआ करने लगता है। जब दुआ से फारिग होकर यह उठा तो जहाज के पायलट ने जब देखा कि सारे लोग इस तरह से हैरान हैं और यह इस समय इतनी आसानी के साथ दुआ कर रहा है, पायलट ने उससे पूछा कि क्या आपको मौत से डर नहीं लगता है? तो वह इंसान, वह मुसलमान यह कहता है कि घबराइए नहीं, जिंदगी और मौत अल्लाह की कुदरत में है और कुछ नहीं होगा, आप देखिएगा कि इंशाअल्लाह हम लोग सेफली लैंड कर जाएंगे। और दोस्तों, थोड़ी देर के बाद अल्लाह की शान देखिए, अल्लाह की मसलिहत देखिए कि जो जहाज आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका था, अचानक से अल्लाह की कुदरत देखिए कि आसमान में ही उसके जो आउट ऑफ कंट्रोल पार्ट थे वह काम करने लग जाते हैं। और काम करने ही नहीं लगते हैं दोस्तों, बल्कि जो जहाज पायलट के कंट्रोल से बाहर हो रहा था वो सारा जहाज पायलट के कंट्रोल में एक बार फिर से आ जाता है। और उसके बाद यह होता है कि वो जो पायलट होते हैं, जहां जाना था जहाज, वो पायलट उसको सेफली वहां पर लेकर जाते हैं और ले जाने के सेफली उसकी लैंडिंग भी करा देते हैं। जब उस जहाज के पायलट ने यह चीज देखी, यह चमत्कार देखा और एक मुसलमान की दुआओं की यह बरकत देखी, ताकत देखी और अल्लाह तबारक व ताला के ऊपर इस कदर विश्वास उस पायलट ने जब देखा, तो वह पायलट क्या करता है दोस्तों कि वह जहाज से नीचे उतरता है और उसी मुसलमान के साथ एक नजदीकी मस्जिद में जाता है और मस्जिद में जाने के बाद वह पायलट कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको यह लग रहा होगा कि मैं कैसी मनगढ़ंत बातें कही हैं, तो आप इस तरीके के नाम के साथ वीडियो को यूट्यूब या गूगल में आप सर्च कर सकते हैं, आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी। और यह वाकया, ये करिश्मा जो है दोस्तों, ये कोई बहुत ज्यादा पुराना नहीं है, बल्कि अभी कुछ साल पुराना है, जहां एक मुसलमान के इरादे ने, एक मुसलमान के दुआओं ने जहां सैकड़ों लोगों की जिंदगी भी बचाई और पायलट जो कि गैर मुस्लिम था वह भी इस करिश्मे को देखकर, चमत्कार को देखकर उसने कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल कर लिया। तो यह है दोस्तों पावर ऑफ इस्लाम, और यह है एक मोमिन की dua ka asar. अल्लाह ताला तमाम ही दुनिया में इस्लाम का बोलबाला फरमाए और हम सबको राह मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।